ओनलाइन जुगार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को दबा दीजिए जिसे आने वाले वीडियो आपको असानी से मिल जाएं पर बहुत ज्यादा quantity में नहीं कर सकते और वो इतनी सस्ती भी नहीं पड़ती तो आज इस वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसे photocopy printers या photocopy machines लेकर के आया हूँ जो आप बहुत कम कीमत में खरीद सकते हैं और उनसे बहुत heavy मात्रा में photocopy भी कर सकते हैं यानि कि आप business भर पर से इन printers या इन photocopy machines को use कर सकते हैं तो दोस्तों आज जो भी मैं आपको चार photocopy machines या xerox printer दिखाने वाला हूँ वो आते तो सस्ते हैं ही मतलब वो जो बड़ी बड़ी heavy photocopy machines आती थी एक डेड़ लाग रुपे की किमत से start होती थी उतने महेंगे नहीं हैं ये लगबग आपको 30,000 से कम की किमत में मिल जाएंगे या मैं अगर कहूं तो 15,000 से 30,000 की बीच मिल जाएंगे और इनसे आप उन machines की तरह ही heavy यानि bulk मातरा में photocopy कर सकते हैं ताकि आप अपने business में कम लागत लगा के अच्छा मुनफ़ा कमा सके तो दोस्तों वीडियो में बने रहेगा और ध्यान से वीडियो को देखेगा मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं आपको अपना चैनल ओनलाइन जुगार तो दोस्तों सबसे पहले हमारे पास आ रहा है ये brother company की तरफ से आने वाला छोटा सा photocopy machine या xerox printer आप इसे कह सकते हैं इसका model number है brother b 7535 dw ये उतना heavy जितनी photocopy machines होती भी नहीं है काफी छोटा printer है और photocopy machine की सारी phobia इसके अधर मौझूद है जैसे ये काफी fast printing करता है एक minute में 34 34 pages ये print कर देता है काफी अच्छी speed है ये duplex printer है यानि की photocopy दोनों side कर सकता है ये page में इसमें wifi की facility है और आप इसे USB से computer में भी connect कर सकते हैं साथ ही आप mobile से भी print out निकाल सकते हैं इसकी tray में एक बार में 2600 paper आप load कर सकते हैं most commonly used होने वाले जितने भी papers हैं जैसे कि A4, A5, A6, legal ये इस तरह के सारी paper support करता है दोस्तों ये बहुत कम power consume करता है सामने इसमें यहां एक LED panel लगा हुआ है जिसमें देख करके आप इसको operate कर सकते हैं ये Windows के लगवक सभी वर्दन को support करता है और अगर मैं बात करूँ कि ये कितना ज़्यादा use कर सकते हो आप इसको business में तो भीया ये एक महीने में 15,000 photocopy print कर सकता है तो दोस्तों जो photocopy machine से आप professionally use करते थे प्रिंटिंग निकालते थे, photocopy करते थे वो उसी तरह की printing ये करता है मतलब ताबर तोड़ा आप जितनी चाहो उतनी print out इसमें निकाल सकते हो ये नहीं ठाकेगा अगर कीमत की बात करें तो ये उतना महिना नहीं आता है ये केवल 18,000 रुपे की कीमत में आपको मिल जाएगा 18,807 रुपे इसकी exact कीमत है जो बढ़ती गटी रहती है थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकती है जिस समय में ये वीडियो बना रहा हूँ उस समय कीमत से 18,807 रुपे दूसरा जो फोटो कॉपी प्रिंटर में आपको दिखाने वाला हूँ ये HP की तरफ से आने वाला ये ब्लैक कलर का फोटो कॉपी प्रिंटर है जिसका मॉडल लंबर है MFP M226DW ये जो फोटो कॉपी प्रिंटर है ये भी पिछले ब्रदर वाले की तरह से काफी कम पॉंपेक्ट है और इसकी भी स्पीड बहुत अच्छी है ये भी प्रिंट, स्कैन और कॉपी की सारी फेसलिटीज के साथ आता है ये भी एक wireless printer है और इसमें भी आप duplex printing कर सकते हैं यानि पेज में दोनों तरफ printing कर सकते हैं दोस्तो इसकी अगर मैं कीमत की बात करूँ तो ये 29,990 रुपए का आपको मिल जाता है और इसमें 600 mAh का processor लगा हुआ है साथी 256 MB की RAM लगी हुई है जिससे कि ये इसको काफी performance में बहतर बनाता है आप इसमें लगातार काफी देख तक printing कर सकते हैं फोटो कापी कर सकते हैं तो अगर आप चाहते हैं कि आप एक professional printer फोटो कापी machine ले तो ये वाला आपके लिए कापी अच्छा option हो सकता है और इसकी जो duty cycle है यानि कि ये कितना printout निकालता है तो ये भी प्रदरवाले की तरह ही एक महीने में 15,000 printout निकाल सकता है 15,000 फोटो कापी कर सकता है दोस्तों अगर आप फोटो कापी machine में एक बहुत थी सस्ता option ढूण रहे हैं तो ये वाला कैनन का image class printer आपके लिए एक बहतर option हो सकता है ये भी सारी खूबियों के साथ आता है ये वाइ-फाई भी है यानि कि आप इसमें mobile से printing कर सकते हैं इसको USB के तुरू computer से भी connect कर सकते हैं प्रिंटे scan copy करता ही है ये और ये केवल 15,999 की कीमा में आपको मिल जाएगा दोस्तो इसका model number है Canon image class MF232W तो दोस्तो ये बहुत बहतर option हो सकता है काफी कम कीमत में आने वाला ये फोटोकॉपी printer है और ये भी Windows के लगबग सारे version सपोर्ट करता है और सबसे खास बात इतनी कम कीमत में आने के बावजूद ये भी 15,000 duty cycle के pages प्रिंट करता है यानि ये 15,000 photocopies इसमें एक मिलने में कर सकते हैं तो काफी अच्छा perform करता है और इसकी speed भी काफी अच्छी है ये लगबग 30 pages एक मिनट में प्रिंट कर देता है और इसकी train में एक बाव में आप 2400 pages लगा सकते हैं इसमें भी आपको एक LED panel मिल जाता है और सामने काफी सारे controls मिल जाते हैं जिसके तुरू आप इस printer को operate कर सकते हैं दोस्तों अगला जो मैं photocopy printer आपको दिखाने वाला हूँ या photocopy machine आपको दिखाने वाला हूँ ये exactly photocopy machine ही है और इसका नाम भी है Xerox ये Xerox की तरफ से आता है इसका model number है Xerox B215 ये multi-function printer है दिखने में भी बिल्कुल photocopy machine जैसा ही है और ये एक मिनट में 30 pages print कर देता है इसमें 256 NB की जो RAM लगी हुई है और 600 MHz का processor लगा हुआ है ये इसको काफी heavy performance के लिए बना देता है दोस्तो इस printer में आपको सामने इस तरह का LED पैनल मिल जाता है जिसको आप touch कर सकते हैं ये एक touch LED पैनल है और इसको भी आप बहुत कम power में operate कर सकते हैं दोस्तो ये देखने में भी photocopy machine जैसा है और ये printing भी बिल्कुल photocopy machine जैसी ही करता है और इसकी कीमत है मात्र 23,602 रुपे दोस्तो ये चारो photocopy printers तो बहुत कमाल के हैं ही इनके अलावा मेरी list में दो और photocopy printer है जो इनसे भी बहुत कम की कीमत में आते हैं इनमें से एक तो केवंद 10,000 रुपे काता है पर perform इन ही की तरह करते हैं पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इसका इस्तमाल करते हैं तो आप Nisco Matt Company का ये water bag यूज़ कर सकते हैं ये बहुत ही अच्छी quality का water bag है ये काफी अच्छी packing में आता है इसमें आपको 2500 ml यानि की लगबग 30 ml की capacity मिल जाती है ये काफी सारे color options में available है और इसकी जो quality है जैसे कि आप देख रहे हैं कर सकते हैं ये बहुत अच्छी quality का water bag है बाकी की details आप नीचे description में जाके check कर सकते हैं और इसको purchase करने का link भी मैंने वहाँ दे रखा है जहां से आप इसको खरीच सकते हैं दोस्तों मैं जिस printer की बात कर रहा था जिस photocopy printer की में बात कर रहा था जो 10,000 की लगबग कीमत में आता है वो है ये पैंटम company की तरफ से आने वाला पैंटम M6502 border number का ये black color का photocopy printer इसमें बस wifi की सुविदा मौझूद नहीं है बाकी इसमें photocopy machine के सारे option मौझूद है LED panel आपको यहाँ सामने मिल जाएगा operational buttons मिल जाएगे और ये एक मिनट में 22 pages print कर सकता है इसको भी आप mobile से current कर सकते है पर USB के थुरू और computer से भी current कर सकते है और photocopy scan तो कर ही सकते है और इसकी जो capacity है वो बड़ी surprising है ये एक महीने में 20,000 pages print करता है इसलिए मैंने इसको इस list में डाला है कि ये 20,000 pages का duty cycle रखता है यानि कि 20,000 pages आप इससे print कर सकते है बहुत ज़्यादा heavy use ले सकते है इसमें बस इसमें wifi नहीं है और कीमत की अगर बात करें तो केवल 10,400 लिद्यान बे रुपय का ये photocopy printer आता है तो अगर आप केवल wifi की सुविदा को छोड़ दे मैं ये बता दू कि जो वीडियो में बनाता हूँ उसमें जो जो points में ध्यान में रखता हूँ अगर उन point में किसी कंपनी का printer या photocopy printer machine नहीं fit होती तो मैं उसको उसमें नहीं डालता मेरा वीडियो किसी कंपनी को promote करनी के लिए नहीं है कोई printer available नहीं है जो photocopy के लिए हो और laser printer तो available है ही नहीं फिर भी अगर आप चाहते हैं Epson के fan है तो यहाँ पर मैं एक Epson का printer आपको बता दिता हूँ पर याद रहें वो laser printer नहीं है वो अखला कि इसकी speed अच्छी है पर वो laser printer नहीं है तो वो कौन सा photocopy printer है वो मैं आपको बताता हूँ वो यह है Epson कंपनी का Epson M2140 Eco Tank Monochrome printer यानि कि आप इसमें ink जो है वो tank में भरी होती है ink tank printer के बारे में आपको पता ही होगा अगर नहीं पता तो यहाँ आई बटन पर क्लिक करके आप वीडियो इस देख सकते हैं यह monochrome ink tank printer है यानि कि इसमें केवल black ink भरी हुई है और इससे भी आप photocopy machine की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं इस्तेमाल में ले सकते हैं इसकी printing cost काफी सस्ती है बस यह laser की तरह से laser printer की तरह से उतनी speed में print नहीं करता तो speed का ध्यान ना दे मतलब उस तरफ आप ना जाएं क्योंकि यह laser printer है ही नहीं पर यह 12 पैसे पर page का आपको cost दे देता है और 39 pages per minute यह print करता है कहते हैं पर आपको पता है laser printer जतना यह fast नहीं है तो अगर आप Epson के fan हैं और अगर आप चाहते हैं इस printer के दरफ जाना तो आप इसको ले सकते हैं यह आपको 17,275 रुपै की कीमत में मिल जाएगा लिंक सारे मैंने नीचे description में दे दिये हैं वहाँ से आप इने खरीद सकते हैं कोई question हो कोई query हो कोई doubt हो तो comment करके पूछ लि स्वस्त रहे और प्रिटिक करते रहे